फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को ये ताकीद की,
ग्रुप लीडर्स को टर्मिनेट किया जाएगा।
एक औरत के ऊपर दो से ज़्यादा लोन नहीं होने चाहिए।
चौबीसों घंटों के लिए एक हेल्पलाइन का आगाज़ करें तीन दिन के अंदर।
Gulbarga डीसी मैडम को मीटिंग के लिए बुलाया गया था।
तमाम तर बैंक मैनेजर्स को बुलाया गया था।
कोई भी महिला को, कोई भी घर वालों को परेशान कर रहे हैं, उनके ऊपर police प्रशासन से भी स्ट्रिक्ट एक्शन होना।
तो आप डरा कर धमका कर जो वसूल कर रहे थे उसके ऊपर फिर से आप वही हरकत पे उतर आए हैं।
मैडम ने खास करके अपनी मिसाल लेते हुए कहा कि अगर मैं किसी बैंक से लोन ले रही हूँ, कोई बैंक का ऑफिसर मेरे घर पर नहीं आ सकता है।
तो आप सिर्फ अपने पैसे भरिए, जो भाग गए हैं, जो नहीं भर सकते उनके पैसे आप लोगों को भरने की ज़रूरत नहीं है।
बेशर्मी की बात है ये microfinance इंस्टीट्यूट के लिए। सुबह सात बजे से ये लोग औरतों को, ग्रुप के लीडर्स को हर जगह घरों पे पहुंच के बोलते हैं कि।
तो उनके पास से पैसे वसूल करो, जो नहीं दे रहा उनको जो है ना police कंप्लेंट करके जेल में डालो। इस तरह से मिसगाइड किया जा रहा है।
ಇಲ್ಲಾಂದ್ರೆ ಯಾರು ಅವರು ಆ ಇನ್ಫಾರ್ಮೇಶನ್ ಸ್ಪ್ರೆಡ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ ಅವ್ರ ಮೇಲೆ ಆಕ್ಷನ್ ತಗೊಳ್ಬೇಕು.
पिछले दिनों से हम लोगों की जो ये मुहिम चल रही थी Recovery Agents के ख़िलाफ़, उनके harassment के ख़िलाफ़, Karnataka महिला सुरक्षा समिति के नाम से हम लोगों ने जो ये मूवमेंट शुरू किया था, अल्हम्दुलिल्लाह कल डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट की हैसियत से डीसी मैडम ने एक मीटिंग तलब की। उस मीटिंग में जो ख़वातीन, मज़लूम ख़वातीन हैं, उनके जानिब से, क्योंकि हम लोगों ने उस protest को लीड किया था, जिस protest के जानिब से पूरे Karnataka भर में आज चर्चा हो रहा है, वो protest जिसमें चार हज़ार से ज़्यादा ख़वातीन मौजूद थी, वो protest को मद्देनज़र रखते हुए तमाम तर दूसरा एक अहम काम उन्होंने जो माइक्रो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस की जो कमेटी है उसको ये कहा है कि वो ट्वेंटी फोर बार सेवन, चौबीसों घंटों के लिए एक हेल्पलाइन का आगाज़ करें तीन दिन के अंदर। कल मीटिंग हुई है और दो दिन के बाद उनको ये डेडलाइन दी गई है कि वो माइक्रो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस एक हेल्पलाइन जारी करें। अब इस हेल्पलाइन का काम ये होगा कि वो आपको अगर कोई भी एजेंट माइक्रो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से के अंदर काम करने वाला कोई भी बंदा, वो मैनेजर से लेकर वो जो आपके पास कलेक्शन के लिए आने वाला बंदा है वो लेवल तक भी अगर कोई परेशान कर रहा है, कोई harassment कर रहा है, चाहे वो सेक्सुअल harassment हो, चाहे वो फिजिकल हो, चाहे वो मेंटल harassment हो, उसके ऊपर आप कंप्लेंट कर सकते हैं। अगर वहाँ पर कंप्लेंट आपकी नहीं सुनी जा रही है, उसके बाद में अगला कदम उठाया जा सकता है। अब लोग इसको गलत तरीके से पेश करने की कोशिश कर रहे हैं। हम लोगों के पास कई सा, कई सारी शिकायतें यहाँ ये आ रही हैं कि बताया ये जा रहा है रिकवरी एजेंट की तरफ से कि ये मीटिंग हो गई है, अब तमाम तर जितने ख़वातीन हैं जो लोन ले चुके हैं उनको लाजमी तौर पर लोन भरना है, चाहे वो किसी भी तरीके से भरें, चाहे वो कहीं से भी लाकर पैसा दें, लेकिन उनको पैसा देना है। लेकिन कल ऐसी कोई भी बातचीत ऐसी नहीं हुई है कि उनको harassment करके पैसा लिया जा सकता है। अगर किसी के पास पैसा नहीं है तो मैडम ने खास करके अपनी मिसाल लेते हुए कहा कि अगर मैं किसी से, किसी बैंक से लोन ले रही हूँ तो कोई बैंक का ऑफिसर मेरे घर पर नहीं आ सकता है। इसी तरीके से वो जो गरीब ख़वातीन हैं उनके घरों तक भी किसी भी माइक्रो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के एजेंट को जाना उन्होंने गलत करार दिया है। और उसके साथ साथ एक और ताकीद की गई है माइक्रो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को मैक्सिमम से मैक्सिमम हर ख़वातीन के लिए दो लोन से ज़्यादा ना दिए जाएं। ये बात भी ताकीद की है। अब हो क्या रहा है कि कई सारे औरतों को एक लोन लेने पर दूसरा उसको फेरने के लिए दूसरा लोन के लोन देने के लेने के लिए मजबूर किया जा रहा है। ये मजबूर ना किया जाए, इसलिए दो पर ही लिमिट करने के लिए उनको हिदायत दी गई है। ये चंद बातें हैं जो वहाँ पर की गई हैं।
जो वीकली पेमेंट होता था संघों में, जो वीकली पे करना रहता था, वो वीकली जो हफ्ता हफ्ता भरने का उसको कैंसिल करा के उसको मंथली करने की भी डिमांड रखी गई हुई है वहाँ पे। डीसी मोहतरमा डीसी ने खुद ये सवाल किया microfinance मैनेजर्स के कि ऑथराइजेशन है कि आप ग्रुप लीडर्स अपॉइंट करें, सो घर में बैठ के कारोबार करने का ट्रेड लाइसेंस है क्या इनके पास, कौन से ऑथराइजेशन पे ये बिजनेस घर से लेन देन का कारोबार हो रहा, तो ये चीज़ को भी बंद किया जाएगा। जहाँ पर आपके ऑफिस है वहीं ऑफिस पे आप लोग वहीं पे बुलाएंगे और वहीं पे उनका जो भी पेमेंट है, कलेक्शन है, वो वहाँ पे करेंगे। घरों घर के अंदर संघ ये वैनिश किया जाएगा और ग्रुप लीडर्स को टर्मिनेट किया जाएगा। और जो ग्रुप लीडर जिस कोई भी महिला को, कोई भी घर वालों को परेशान कर रहे हैं, उनके ऊपर microfinance वालों के तरफ से भी स्ट्रिक्ट एक्शन होना और police प्रशासन से भी स्ट्रिक्ट एक्शन होना। और साथ ही साथ ये बात भी वहाँ पर मोहतरमा ने रखी है कि वो police कमिश्नर और सुपरिटेंडेंट police एसपी को भी इन्फॉर्म किए हैं कि अगर कोई microfinance recovery officer किसी भी महिला के ऊपर जुल्म कर रहा है, प्रेशर बिल्ड कर रहा है, तो महिला को जाकर नज़दीकी police स्टेशन में कंप्लेन करना और वो कंप्लेन दर्ज करना और microfinance इंस्टीट्यूट के वो जो क्रिमिनल्स जो क्राइम करते हैं आके उनके ऊपर इमीडिएट अरेस्ट करके उनको अरेस्ट करना उनको और उनके ऊपर एक्शन लेना। तो बहरहाल ये बड़ी बड़ी शर, बेशर्मी की बात है ये microfinance इंस्टीट्यूट के लिए कि कल शाम में हमारी दो घंटे की meeting हुई, कल शाम में ये चीज़ें ये ये पॉइंट्स को डिस्कस किया गया। उसके बाद भी सुबह उठते ही सुबह सात बजे से ये लोग औरतों को, ग्रुप के लीडर्स को हर जगह घरों पे पहुंच के बोलते हैं कि कल डीसी ऑफिस में meeting हुई और डीसी मैडम ने बोले कि पैसे जितने भी लोग नहीं भरे उनके पास से पैसे लो, अगर उन्होंने पैसे नहीं देते हैं तो उनके ऊपर केस करके police को लेके जाकर उनको अरेस्ट करो बोल के ऐसी घटिया बात, ऐसे घटिया अल्फाज यूज करके लोगों को डरा रहे हैं ये।
तीन दिन के अंदर उनको एक हेल्पलाइन नंबर जारी करना है, जिस तरह से ख़वातीन के साथ सेक्सुअल harassment होना, मेंटली harassment होना, गाली गलौज किया जाना, उनको गाड़ियों में बिठा कर ले जाया जा रहा था, इस तरह के अगर टॉर्चर किया जाता है तो एक हेल्पलाइन नंबर तीन दिन के अंदर आप लोगों तक पहुंचाए जाएंगे। उनको डायरेक्शन दिया गया है कि आप कोई भी देखिए, पहली चीज़ तो लोगों में ये कन्फ्यूज़न है कि लोन माफ़ हो रहे, ऐसा नहीं है। लोन ये कोई गवर्नमेंट लोन नहीं है आपके लिए, ये प्राइवेट आप इस इंस्टीट्यूट से, प्राइवेट बैंकों से आप लोगों ने कर्ज लिया है तो ये तो माफ़ होने वाली चीज़ नहीं है। लेकिन अगर किसी के पास पैसा नहीं है, आपके पास अगर पैसा नहीं है भरने के लिए, आपके पास आपका कारोबार ख़राब हो गया है, आपके कोई हॉस्पिटल में एडमिट हैं, आप फ़िलहाल आपकी उतनी इनकम नहीं है जिससे ज़्यादा आपको लोन भरना पड़ रहा है, ऐसे हालात में अगर आप नहीं भर रहे तो आपके साथ कोई भी रिकवरी एजेंट या ग्रुप लीडर आपके साथ ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं किया कर सकता। ये खुद डीसी मैडम ने भी उनके सामने ये बात रखी थी। उसके बावजूद भी ये लोग कल की मीटिंग को जो है ना, कल के मीटिंग में जो डायरेक्शन मैडम डीसी मैडम की तरफ से दिए गए थे उसका वायलेशन करते हुए ये लोग आज सुबह जो भी इनका इंस्टॉलमेंट पे करना है उनके घरों को जा रहे हैं और ये फ़ोटोज़ इस तरह के फ़ोटोज़ बता रहे हैं। ये देखिए डीसी मैडम के पास हमारी मीटिंग हुई और इस तरह का एक वो लोग क्या करें, अपने जो फ़ायदे की चीज़ें हैं वो इस तरह से नोट करके जो है आ, लोगों को बता रहे हैं कि देखो डीसी मैडम हमको बोले हैं कि जो जो भी पैसे भरने वाले हैं माफ़ नहीं होता, उनके पास से पैसे वसूल करो, जो नहीं दे रहा उनको जो है ना police कंप्लेंट करके जेल में डालो। इस तरह से मिसगाइड किया जा रहा है। तो मैं यहाँ पे बताना चाह रहा हूँ कि जो भी ख़वातीन हमें कॉल कर रहे हैं या आपको कन्फ्यूज़न क्रिएट किया जा रहा है और ऐसे ग्रुप लीडर्स हैं और ऐसे रिकवरी एजेंट भी हैं जो अपने व्हाट्सअप स्टेटस के ज़रिए कुछ ऐसे वीडियो स्टेटस रख रहे हैं कि कोई police ऑफिसर जो है ना महिला को घसीटते लेके जा रहे हैं। ऐसे police स्टेटस अपने व्हाट्सअप पे रख के ये बता रहे हैं कि अगर कोई पे नहीं करेगा तो इनको भी घरों से इस तरह से घसीट कर ले जाया जाएगा, police जेलों में डाला जाएगा। तो ये तो डराने धमकाने का काम किया जा रहा है। पहले से हमारी लड़ाई यही है कि आप लोग लोन दिए हैं तो आप किसी भी तरह से उनके पास से वसूल नहीं कर सकते। उसका एक तरीका है वसूल करने का, कानून के दायरे में रहकर आप उनके पास से इंस्टॉलमेंट वसूल करना है। तो आप डरा कर धमका कर जो वसूल कर रहे थे उसके ऊपर फिर से आप वही हरकत पे उतर आए हैं। तो ये बहुत अफसोस की बात है कि आप डीसी मैडम के पास मीटिंग होने के बाद भी वही हरकत आज कर रहे हैं। तो जो जिस तरह से अभी सिराज शाब्दी साहब ने बताया कि नोडल ऑफिसर्स भी वहाँ पर मौजूद थे, तमाम डीसी मैडम ने उनको यहाँ से जिम्मेदारी दी है कि कोई भी कंप्लेंट आएगी तो वो यहाँ से देखने वाले हैं। हम फिर एक बार नोडल ऑफिसर से मिलकर तमाम आ, हम लोग एक फाइल बनाकर उनके पास लेके जाएंगे। जो जो भी रिकवरी एजेंट harassment कर रहे हैं उनका पूरा डाटा लेके जाके हम देने वाले हैं।
कहीं ना कहीं ये संघ के agents, ये Recovery agents जो लेडीज़ हैं उनको मिसगाइड कर कर उनको परेशान कर रहे हैं। फिर से वापस वही काम हो रहा है, जो लेडीज़ को harassment करना, जो भी डिस्टर्ब करना वो कर रहे हैं। तो हमारा ये मुतालबा है औरतों से, लेडीज़ से, जो भी संघ के रिकवरी एजेंट आपके पास आ रहे हैं, कहीं ना कहीं मैडम ने नहीं कहा है कि जिसके पास पैसा नहीं है वो फोर्सली उनसे वसूल कर सकते हैं। आज भी वही स्टैंड पे है, आपके पास अगर पैसा नहीं है तो आप मत भरिए। और सेकंड जो है, जिस तरीके से 20 लेडीज़ लोन लेते हैं जिसमें 5 लोग भर नहीं सकते, तो वो 5 लोगों का जो 15 लोग हैं वो इंस्टॉलमेंट डालकर देना है, जो कि ये गलत है, ये 100% टोटली इलीगल है। तो आप सिर्फ अपने पैसे भरिए, जो भाग गए हैं, जो नहीं भर सकते उनके पैसे आप लोगों को भरने की ज़रूरत नहीं है। और जो भी अगर रिकवरी एजेंट आपके पास आ रहा है और आपको फोर्सली पैसों के लिए प्रेशर कर रहा है, तो डीसी मैडम ने एक हेल्पलाइन नंबर जनरेट करने के लिए बोले हैं, 2 से 3 दिन में वो हो जाएगा। उस नंबर पे आप कंप्लेंट कर सकते हैं। नहीं तो हम तो डे वन से शुरू से आपके साथ हैं, आपको आखिरी तक भी हम साथ देंगे। ये जो आपको मिसगाइड कर रहे हैं रिकवरी एजेंट, उनके आप झांसे में मत आइए, आप लोग परेशान मत होइए। अगर आपकी कोई कंप्लेंट है तो आप वो कंप्लेंट कर सकते हैं, जैसे कि आप लोग नज़दीकी police स्टेशन में जाके कंप्लेंट कर सकते हैं और जो ग्रुप के लीडर आपको परेशान कर रहे हैं आप उनके खिलाफ भी कर सकते हैं, रिकवरी एजेंट के खिलाफ भी कर सकते हैं। और।
ವಾರಕ್ಕೆ ಪೇಮೆಂಟ್ಸ್ ಭಾಳ ಕಡಿಮೆ ಆ, ಮಂದಿಗೆ ಸಿಗುತ್ತೆ. ಎಕ್ಸಾಂಪಲ್ ನಮ್ಮದು ಲೇಬರ್ಸ್ ಅವರಿಗೆ ವಾರಕ್ಕೆ ಒಂದು ಸಲ ಪೇಮೆಂಟ್ ಸಿಗುತ್ತೆ, ಅದು ಬಿಟ್ಟು ಯಾರಿಗೂ ವಾರಕ್ಕೆ ಪೇಮೆಂಟ್ ಸಿಗಲ್ಲ. ಇದಕ್ಕೆ ಆ ವಾರದ್ದು ಇ ಎಮ್ ಐಸ್ ಕಟ್ ಮಾಡಬೇಕು. ಮತ್ತು ವುಮನ್ ಅವರಿಗೆ ಸಂಘ ಲೀಡರ್ಸ್ ಅವರು ಹ್ಯಾರಾಸ್ಮೆಂಟ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ, ಮನೆಗೆ ಹೋಗಿ ಹ್ಯಾರಾಸ್ಮೆಂಟ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ನೀವು ಕಟ್ಟಬೇಕು, ಕಟ್ಬ, ಯಾಕಂದರೆ ನೀವು ನನ್ನ ಮನೆಗೆ ಬಂದು ಕೇಸಿ ಲೋನ್ ತೊಗೊಂಡಿದ್ದೀರಿ, ನನ್ ಕೊಡಬೇಕು, ನಾನು ಖರಾಬ್ ಆಗಬಾರ್ದು ಅಂತ ಅವರು ಫೋರ್ಸ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಅದು ಮಾಡಬಾರ್ದು. ಯಾಕಂದರೆ ಸಂಘ ಲೀಡರ್ ಅವರಿಗೆ ಯಾರ್ದು ಅಥಾರಿಟಿ ಕೊಟ್ಟಿಲ್ಲ, ಮೈಕ್ರೋ ಫೈನಾನ್ಸ್ದವ್ರದ್ದು ಅವರು ಎಂಪ್ಲಾಯಿ ಇಲ್ಲ, ಮನೆದು ಅವ್ರದ್ದು ಬಿಸ್ನೆಸ್ ಲೈಸೆನ್ಸ್ ಇಲ್ಲ, ಸಂಘ ನಡೆದು ಸಂಘ ಮೀಟಿಂಗ್ಸ್ ನಡೆದು ಇ ಎಮ್ ಐ ಕಲೆಕ್ಟ್ ಮಾಡೋದು ಅವ್ರ ಬಳಿ ಏನು ಬಿ ಲೈಸೆನ್ಸ್ ಇರಲ್ಲ. ಅದಕ್ಕೋಸ್ಕರ ಅವರು ಹ್ಯಾರಾಸ್ಮೆಂಟ್ ಮಾಡಬಾರ್ದು. ಅಕಸ್ಮಾತಾಗಿ ಯಾರಾದರೂ ಒಬ್ಬರು ಹ್ಯಾರಾಸ್ಮೆಂಟ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್-, ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ರೆ ಪೊಲೀಸವರಿಗೆ ಹೋ-, ಹೇಗೆ ಹೇಳಿ ಅವರು ಅವ್ರ ಮೇಲೆ ಕಂಪ್ಲೇಂಟ್ ಹಾಕಬೇಕು ಮತ್ತು ಅವರಿಗೆ ಲೀಗಲ್ ಆ್ಯಕ್ಷನ್ ತಗೋಬೇಕು. ಇನ್ನೊಂದು ಮೋಸ್ಟ್ ಇಂಪಾರ್ಟೆಂಟ್ ಪಾಯಿಂಟ್ ಮೇಡಮ್ ಅವರು ಹೇಳಿದ್ದು ಏನಂದರೆ, ಇಲ್ಲಿಂದ ಯಾವುದಾದ್ರೂ ಒಂದಾದ್ರೆ ಕೇಸ್ microfinance ಅವ್ರ ಬಗ್ಗೆ ಬಂತು Gulbargaದಾಗ ಅಂದರೆ ಅವರು ಮೈಕ್ರೋ ಫೈನಾನ್ಸಿಂಗ್ ಅವ್ರ ಮೇಲೆ ಬ್ಲ್ಯಾಕ್ ಲಿಸ್ಟ್ ಮಾಡ್ಕೇಸಿ ಅವ್ರ ಮೇಲೆ ಆ್ಯಕ್ಷನ್ ತಗೋತಾರೆ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ದಾರೆ.